दुबई के शासक की फरार पत्नी ने किए कई खुलासे, खोले कुछ ऐसे राज जिन्होंने हिलाकर रख दिया दुबई के शासक का सिंहासन, लगाए कई गंभीर आरोप, दुबई के शासक की साख पर लगा काला धब्बा। आखिर ऐसे क्या खुलासे कर दिए हैं दुबई के शेख की पत्नी ने और कौन है यह महिला जिन्होंने सीधे दुबई की सल्तनत से पंगा ले लिया। जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। दोस्तों, दुबई के शेख शेख मोहम्मद अल मखतूम की पत्नी राजकुमारी हया बिंत हुसैन ने मार्च 2019 में दुनिया को तब चौंका दिया जब वह अचानक अपने महल से भागकर लंदन पहुंच गई। उनके इस कदम ने और उनके तलाक की अर्जी ने सभी को हैरान कर दिया। राजकुमारी हया ने अपनी और अपने बच्चों की सुरक्षा को इस फैसले के पीछे की खास वजह बताया। उनके इस कदम ने लंदन के हाई कोर्ट में एक हाई प्रोफाइल मुकदमे को जन्म दिया, जिसमें चौंकाने वाले खुलासे हुए और मीडिया का काफ़ी ध्यान खींचा। शेख मोहम्मद और राजकुमारी हया अब हाई कोर्ट में अपने बच्चों की कस्टडी के लिए लड़ रहे हैं। चार साल से अधिक का समय बीत चुका है जब से राजकुमारी हया दुबई से भागी थीं। इस दौरान उनकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आया है और उन्होंने कैसे अपने आप को एडजस्ट किया है, कोर्ट में उन्होंने क्या चौंकाने वाले खुलासे किए हैं, अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने इस पूरे मामले में काफ़ी डिटेल में चर्चा की। चलिए हम भी देखते हैं कि आखिर उन्होंने ऐसे कौन से खुलासे किए हैं। उनकी कहानी को समझने के लिए हमें उनके बैकग्राउंड और उनके महत्वपूर्ण पारिवारिक संबंधों को जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों, 3 मई 1974 को जन्मी 50 वर्षीय राजकुमारी हया बिंत हुसैन जॉर्डन के राजा अब्दुल्लाह सेकेंड की सौतेली बहन हैं। उनकी पढ़ाई ब्रिटेन के प्राइवेट स्कूलों में हुई और बाद में उन्होंने फेमस ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वहां उन्होंने पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स की पढ़ाई की और उन्नीस सौ चौरानवे में ग्रेजुएट हुई। राजकुमारी हया की मां रानी आलिया 1977 में एक हेलीकॉप्टर क्रैश में मारी गई थी। रानी आलिया की मृत्यु ने पूरे राज परिवार को बहुत प्रभावित किया और यह जॉर्डन के इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना थी। अपनी ज़िंदगी में राजकुमारी हया ने कई चैरिटेबल और ह्यूमैनिटेरियन कामों में भाग लिया। अपने शिक्षा और रॉयल कनेक्शंस का उपयोग करके पॉजिटिव इफेक्ट डाला। पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स में उनकी पढ़ाई ने उन्हें ग्लोबल टॉपिक की एक अच्छी समझ दी, जिससे वे विभिन्न कारणों में प्रभावी रूप से योगदान कर सकीं। उनकी ऑक्सफोर्ड शिक्षा और एक प्रमुख रॉयल फैमिली में बड़े होने के कारण कई बार इंटरनेशनल स्टेज पर उनकी मौजूदगी ने लोगों को काफ़ी प्रभावित भी किया है। बचपन से ही उन्हें घुड़सवारी में दिलचस्पी थी, जो उनकी मां की मौत के बाद डेवलप हुई थी। उनकी इस खेल में रुचि ने उन्हें कई अन्य अरब राजकुमारियों से अलग बना दिया। इसके अलावा उन्होंने 19 साल की उम्र में ट्रक ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त किया, जिससे उनके अलग और मॉडर्न सोच का साफ पता चलता है। सन 2000 में राजकुमारी हया ने सिडनी ओलंपिक में जॉर्डन का प्रतिनिधित्व किया था, जहां उन्होंने घुड़सवारी के इवेंट्स में हिस्सा लिया।
उन्होंने अपने देश का झंडा उठाया और सत्तरवें स्थान पर रहीं। यह उनके खेल करियर का एक महत्वपूर्ण पल था। दोस्तों, दो साल बाद उन्होंने स्पेन में इंटरनेशनल घुड़सवारी चैंपियनशिप में भाग लिया, जहां उनकी मुलाकात दुबई के शासक शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम से हुई और यहीं से उनकी ज़िंदगी में एक नए मोड़ की शुरुआत हुई। 2006 में राजकुमारी हया ने शेख मोहम्मद से शादी की और उनके दो बच्चे हुए, बेटी अल जलीला और बेटा जायद। हालांकि वे शेख मोहम्मद की छठी पत्नी थी, इसके बावजूद भी राजकुमारी हया एक प्रमुख सेलिब्रिटी की लाइफ जीती थी। अक्सर अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं में संयुक्त अरब अमीरात का रिप्रेजेंट करती देखी जाती थी। शादी की शुरुआत में उनका रिश्ता सही और आदर्श दिखता था। इस दौरान अमीरात से जॉर्डन में बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट हुआ, जिससे जॉर्डन की इकोनॉमी को काफ़ी फायदा हुआ। कई लोगों ने इस विवाह को दोनों पक्षों के लिए लाभकारी समझौता माना। हालांकि राजकुमारी हया के दोस्तों का कहना है कि उनका शेख मोहम्मद से एक सच्चा जुड़ाव था और उनका रिश्ता केवल सुविधा से परे था। वे पब्लिक में एक आदर्श जोड़ी के रूप में देखे जाते थे और हमेशा खुश और मुस्कुराते हुए दिखाई देते थे। इंटरव्यू में राजकुमारी हया अक्सर अपने पति की प्रशंसा करती थी, जिससे लोगों की नज़रों में उनके रिश्ते की छवि और भी अच्छी हो जाती थी। सभी को लगता था कि राजकुमारी हया दुबई की प्रिंसेस बनकर काफ़ी खुश हैं, लेकिन 2019 में यह आदर्श प्रेम कहानी अचानक तब खत्म हो गई जब राजकुमारी हया ने दुबई से ब्रिटेन की ओर भागने का नाटकीय कदम उठाया। उनके इस कदम ने बहुत ध्यान खींचा। उन्होंने अपने और अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए कानूनी मदद ली और इस दौरान कई जटिल और कठिन पहलू सामने आए। जुलाई में उन्होंने अपनी सुरक्षा को लेकर चिंता जताई और कहा कि उन्हें डर है कि उनके पति उन्हें दुबई वापस लाने की कोशिश कर सकते हैं। उन्होंने एक नॉन मोलेस्टेशन ऑर्डर के लिए अर्जी दी, जो आमतौर पर घरेलू हिंसा के पीड़ितों को सुरक्षा प्रदान करता है। कोर्ट में उनके बयान से पता चला कि उन्होंने अपने विवाह में धमकियां और उकसावे का सामना किया था। उन्होंने ब्रिटेन में एक कोर्ट ऑर्डर भी मांगा ताकि उनकी बेटी अल जलीला को जबरन शादी से बचाया जा सके। ये कानूनी कदम उनके और उनके बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए थी, जो उनकी चिंताओं की गंभीरता को दर्शाते थे। शादी के शुरुआती दौर से ही राजकुमारी हया शेख मोहम्मद के छोटे उम्र की पत्नी होने के नाते कुछ असंतुष्ट थीं, जबकि जॉर्डन वे में वे राजा हुसैन की बेटी के रूप में बहुत प्यारी थीं। दुबई में शेख परिवार ने उन्हें कुछ अलग नज़रिए से देखा। शेख मोहम्मद के बेटे और दूसरे रिश्तेदारों ने उनकी मॉडर्न लाइफस्टाइल और उनके वेस्टर्न कपड़ों के लिए उनकी काफ़ी आलोचना की। इस वजह से घरेलू कलेश बढ़ने लगा और राजकुमारी के मन में असंतोष घर करने लगा। धीरे धीरे यह विवाद इतने बढ़ गए कि राशिद अल मखतूम और हया के संबंधों में दरार आने लगी और यह दरार धीरे धीरे गहरी होती चली गई।
लोग यह भी कहते हैं कि अपने पति को धोखा देकर प्रिंसेस हया ने अपने बॉडीगार्ड के साथ नाजायज संबंध भी बनाए और इसी बॉडीगार्ड ने बाद में उनकी महल से भागने में मदद की। हालांकि इस बारे में अभी तक कोई सबूत मौजूद नहीं है और ना ही प्रिंसेस हया ने इस बात को माना है। दोस्तों, राजकुमारी हया अपने पति के पहले शादी की बेटियों लतीफ़ा और शमसा के साथ उनके बर्ताव को लेकर चिंतित थी। खासकर लतीफ़ा ने अपने पिता पर गंभीर आरोप भी लगाए थे। लतीफ़ा ने सार्वजनिक तौर पर अपने पिता पर एक रिश्तेदार की हत्या में शामिल होने का आरोप लगाया था। उनके इन आरोपों ने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी तरफ खींचा और दुबई का महल पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बन गया। राजकुमारी हया को राजनीतिक शरण मिलने में कठिनाई हुई क्योंकि उनके बच्चे दुबई के शासक के उत्तराधिकारी थे। हालांकि उनके भाई जॉर्डन के राजा अब्दुल्लाह द्वितीय ने उन्हें ब्रिटेन में डिप्टी एम्बेसडर नियुक्त करके उन्हें कूटनीतिक सुरक्षा प्रदान की। इस दौरान उन्होंने अपने पति से अपनी फाइनेंशियल और दूसरी ज़रूरतों के लिए लंबी बातचीत की। राजकुमारी हया की दुबई से भागने की कहानी और उनके द्वारा ली गई लगभग 40 मिलियन डॉलर की रकम यह साबित करती है कि वह एक साहसी महिला हैं। उन्होंने दुबई के शक्तिशाली शासक शेख मोहम्मद को चुनौती दी और अपने बच्चों के साथ लंदन भागने में सफल रहीं। शेख मोहम्मद ने लंदन में अपने बच्चों की वापसी के लिए एक मुकदमा दायर किया और राजकुमारी हया पर उनके पैसे लेने का आरोप भी लगाया। यह कानूनी लड़ाई कई मोड़ों और उलझनों से भरी है, जिससे इसका फैसला आने में काफ़ी समय लग रहा है। दोस्तों, हाल ही में राजकुमारी हया ने अपने जीवन के बारे में खुलकर बताया कि कैसे उन्होंने दुबई से भागने के बाद अपने जीवन को नया आकार दिया। उन्होंने अपने जीवन को पहले की तुलना में काफ़ी सामान्य बताया। भले ही पहले उनकी स्थिति बहुत हाई प्रोफाइल थी, अब उन्होंने अपने बच्चों को एक लोकल प्राइवेट स्कूल में दाखिला दिलाया है ताकि उन्हें एक स्थिर और अच्छा माहौल मिल सके। राजकुमारी हया ने कहा कि वह अपने बच्चों के साथ एक सामान्य जीवन जीना चाहती है और उन्हें हर संभव खुशी और सुरक्षा देना चाहती है। अपनी नई जिंदगी में राजकुमारी हया ने अपने पुराने ह्यूमैनिटेरियन कामों में वापस लौटने की इच्छा व्यक्त की है। वह एक बार फिर से समाज सेवा में सक्रिय होना चाहती है और ज़रूरतमंदों की मदद करना चाहती है। उन्होंने बताया कि उनके लिए यह आसान नहीं था, लेकिन उन्होंने अपने बच्चों की भलाई के लिए यह कदम उठाया। उन्होंने अपने जीवन को पहले से अधिक सामान्य और स्थिर बनाने का प्रयास भी किया और वह अपने बच्चों को भी यही सिखाना चाहती हैं। दोस्तों, यह पूरी कहानी राजकुमारी हया की साहस और दृढ़ संकल्प को दर्शाती है। उन्होंने अपने और अपने बच्चों के लिए एक नई जिंदगी बनाई जिसमें उन्होंने हर चुनौती का सामना किया। शेख मोहम्मद के खिलाफ उनकी कानूनी लड़ाई भी जारी है। इस मामले का फैसला कब होगा यह कहना मुश्किल है, लेकिन राजकुमारी हया ने यह साबित कर दिया है कि एक महिला में कितनी ताकत और साहस हो सकता है। दोस्तों, उन्होंने अपने जीवन को फिर से शुरू किया और अपने बच्चों को एक नई दिशा भी दी। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या प्रिंसेस हया का फैसला सही है? क्या वो इस केस को जीत पाएंगी? अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।